अगर वो टीपू सुल्तान अले रह्मत और रिद्वान के तालुक से कहता है कि यह गलत है तो मैं समझता हूँ वो इंसान सबसे बड़ा गलब है जो हजरते टीपू शहीद अले रह्मत और रिद्वान को गलत है भी शक्त से कह रहा हो कि टीपु शहीद अले रह्मत उरिद्वान का नाम तारीक से हटा दो, अगर वो जिन्दगी भर भी कोशिश करता रहे, कुछ किताबों में हटा भी दे, हमारे सीनों में हज़रते टीपु शहीद अले रह्मत उरिद्वान का नाम देखा हूँ नावार पार सुल्टान इनावार नावार नावार अड़र अन्य नावार King सुल्टान इनावार राराज तरकें आ लावा कुलर सिल्टान थेत्वित प्रॉज चभित बात तो ये, ये जो यहां पर तमाम लोग जमा हुए है हञ्रते फते शावली अले रहमत और रधवान की बार्गाह में चादर शरीफ पेश की जा रही है तमाम नौजवानों के जरीर और ये हर साल हज्रत टीफू शहीद अले रहमत और रधवान कि ऐयाम आते हैं वक्त आता है तो उस वाद पात्याखानी होती है यहां पर और फिर चादर शरीफ पेश की जाती है यहां से हम हर जगा यह पैगाम देते हैं कि हमको सुकून के साथ रहना है अमन के साथ रहना है जिस तरह रसूल अल्लाव ने अरब की सरजमीन से सारे आलम में सुकून का पैगाम दिया जिस तरह करनाटक की सरजमीन से हजरत टीपु शहीद अले रह्मत और रिद्वान ने यह पैगाम दिया कि हमें अमन और सुकुन के साथ रहना है सब के साथ रहना है सब को लेकर के चलना है इस तोर पर कि आईने हिंद कायम रहे हम भी यहां से हर साल फातिया खानी के जरीए कलाम पाकी तिलावत के जरीए हमारे सल्मान भाई हैं और पूरे नوجवान हैं जितने भी मौजूद हैं सुल्तान ब्रदर्स के जरीए ये तमाम तर चीज़ें की जाती है हर साल किया जाता है और इनका ये मामिला होता है कि भाई जहां पर भी कौम के नوجवान हैं वो तालीमी तोर पर जगें जिस तरह हजरती टीपू शहीद आगे बढ़े अपने जो हक की जबान है उसको पेश करे और बातिल का बुतलान ये गलत चीज़ों को गलत कहना सही चीज़ों को सही कहना यही हजरती टीपू शहीद आगे बढ़े अपनी पूरी जिन्दगी भर यही कहते रहे और यहां से हम फते शावली अले रह्मत और रिद्वान जो के कुटबे हुबली हैं शाय हुबली हैं फते हुबली हैं इनकी बारगाह में हम चादर शरीप पेश करके यह अज्म करते हैं कि अमन के लिए सुकून के लिए हर वक्त हम तयार रहेंगे अब रही बात वो अलिया कामिलीन की जो हजरते टीपू शहीद अले रह्मत और रिद्वान के दौर में थे और हजरते टीपू शहीद अले रह्मत और रिद्वान के विलादत से कबल जो पेगामे विलादत दिये थे यह अलिया किराम सूफिया के फालोवर्स थे صوفیہ اکرام کو صوفیذم کو عام کرنے کے لیے تو ہم یہاں پر آ کر کے یہ پیغام دے رہے ہیں تمام لوگوں کی بارگاہ میں کہ ہم تمام لوگوں کو ایک ہو کر کے نیک ہو کر کے اقائد اہل سنت کے دائرے میں جس طرح حضرت ڈاٹیپو شہید علی رحمت اور عزوان نے پیغام محبت دے تھی وہ پیغام محبت یہاں سے آج ہم عام کریں تو اپنی ایک خاص بات آپ کو رکھو میں ایک عالم دین ہو सियासी मामिलाद के किसी भी मामिले पर मैं कमेंट नहीं करता, मैं एक अपनी बात रख दो, वो हमारे नوجوانान आना है, वो आपको बताएंगे, लेकिन जहां तक मेरी बात है, मेरा काम दीन को आम करना है, अमन का पगाम देना है, सुकून का पगाम देना है, वो तो मैं देता रहूंगा रही बास हदर टीपू शहीद अले रहमत और रिदवान की तो इससे हिंदुस्तान के किसी बंदे को कोई इतराज नहीं होना चाहिए इसलिए इतराज नहीं होना चाहिए इन्होंने हमारी हिफाज़त की फक्त मुसल्मानों की हिफाज़त नहीं किये हर कौम की हिफ हुआ इनसान सबसे बड़ा गलत है जो हज़रते टीपू शहिद अले रह्मत और रिद्वान को गलत कहता हूँ और यह जो मेरे जुमले कोई सियासी नहीं है यह आम तोर पे हर मजभब का बंदा जो कहता है वो मैं आपके बारगार कर रहा हुए खिलाफ तो लड़ाई के खिलाफ जंग की थी उसके साथ साथ आप आए अबादतों के हुदूद में अब चूंके मैं आलिम इदीन हुआ उलिया कामिलीन का मानने वाला हूँ तो मैं समझता हूँ हजरते टीपू शहिद अले रह्मत और रिद्वान एक बहुत बड़े वली गुजरे हैं बहुत आपकी बातिल गुनाहूं से थी जो कि हर मजब के बंदे को बोलते थे जिस तरह आप जंग के मैदान में जाके जंग कर रहे हो इसी तरह खुद के गुनाहूं से भी तुम्हें जंग करना पड़ेगा हैं इन पैगामात को आम करने के लिए आज हम जमा हैं सिर्फ दिखने वाली चीज़ों को आम करने से बहतर है जो ना दिखती हो किताबों में मौझूद हो उन चीज़ों को आम किया जाए अब असल बात सुनिए जो पहला आपने सुवाल किया था कुछ लोग हजरते टीपू शहिद अले रहमत और रिद्वान के मौमिलात से एतरास करते हैं मैं बड़े खुबसूरत अंदाज में पड़ा करते थे और आप जब तिलावतें करते थे तो कोई भी मसला हो कोई भी पैगाम हो या कोई भी फैसला हो आप तिलावते का लामें पक्रते थे फिर उस फैसले को किया करते हैं ये अधरते टिपू शाय दे ले रहे हैं अधिये मेरा पैगाम हर वक्त सियासी मामिलात में नहीं हो मैं ये बात बहले भी बोला आपको आप भी बोल रहा हूं मैं एक आलिमेदीन हूँ, सुफिया का, फालोर हूँ, मैं चिश्टी हूँ मेरा पैगाम तमाम लोगों के लिए होगा और रही बात सियासी मामिलात, सियासी मामिलात में मैं कभी अमल दखल नहीं करता अब आपने कहा कोई लोग कह रहे हैं के नाम हटा दो वो कौन लोग कह रहे हैं, क्या लोग कह रहे हैं, उनके खिलाफ मैं जवाब नहीं दूँगा, अलबता मैं आम फहम जवाब दूँगा, अगर कोई भी शक्स ये कह रहा हो, कि टीपु शहीद अले रहमत और रिद्वान का नाम तारीक से हटा दो, अगर वो जिन्दगी भर भ वाले आउलादों को हमें पैगाम देते रहेंगे, हज़रत टीपु शहीद हमारे लिए जरूरी थे, जरूरी हैं और जरूरी रहेंगे, मिलाद माने पैदा होना, मिलाद विलादत, ये अर्बिक लवज है, जैसे कि बर्थ डे हम कहते हैं तो यौमे विलादत है, अब तख जब तालीम सिकाने का पैगाम देते हैं, हज़रत टीपु को याद करते हैं, लेकिन बड़े ताज्यूब की बात है, और बड़े अफसोस की बात है, अगर हिंदुस्तान के सरजमीन में रह करके, अगर कोई ये कहता है, कि हज़रत टीपु की याद तुम ना मनाओ, तो मु फिर भी अगर हज़रत टीपु के नाम को हटाने की बात करेगा, हसद है, हसद के सिवा कुछ में, हज़रत टीपु सुल्तान रहमत अलाले, हमारे हिंदुस्तान के पहले फ्रिडम फेटर है, और बाखायामत तक भी उनका नाम हर मुसल्मान और हर सच्चा हिंदुस्तान की दिलों में गुंसता रहेगा, और ये सियासिती लोग है, हज़रत टीपु सुल्तान उनका नाम मिटाना चाते है न, ये बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि बुले तो, हमारे हज़रत टीपु सुल्तान जो है, हमारे हिंदुस्तान के लिए, अपनों बच्चों को कुरबान क है, जो सच्चा हितियास जो जाना है, उन्हें हज़रत टीपु सुल्तान उनका जनम दिन बनाएगा, और उनका नाम लेते हुए, भूजते हुए घुम जा रहेगा, हमारे जो हज़रत टीपु सुल्तान थे, सभी कोई धरम को भी उन्होंने कुछ अलग तरीके से देखाने सबी लोगों को एक साथ एक नजर से देखिया है, अपने साथ में रहने वालों हिंदु दलित बावियों को भी उन्होंने खेत करने के लिए भी दिया है, तो इसी मकसद से मैं बोलना चाता हूँ कि हिंदु मुसल्मान एकता के साथ रहे हैं हिंदुस्तान में, इसी मकसद क लेकर हम हर साल हजरट टिपु सुलतान का जनाम दिन मौकशे हैं है तक्रीबधत एक हम तकरीब ने सात से आठ साल से कर रहे हैं जिस तरीके से हम हर साल भी समय का जनाम दिन के मौकशे偌 पर दिल्ली खुशी से हम इनके जनम दिन मनाते आ रहे हैं इसी तरह से जो सच्चे हिंदुस्तानी है सच्चे मुसल्मान हो या सच्चा हिंदु हो सब लोग हजरत डिपो सुल्तान का जनम दिन मना है हर साल हम हजरत सेयद पतिशा वली दरगा के बाबा में जनम दिन मनाते हैं क्योंकि हमा करें हजरत सेयद फतिशाब बाबा के दरवार में जियारत करके गए इस वास्ते हम हजरत सेयद फतिशाब बाबा के दरवार में आकर हजरत टिपु सुन नगान जनम दिन मनाते हैं उनको एक कॉल ना कि भाई तो आपका यह कॉल ना है वो मुझाइद है इसलाम जिसने गुलामों के जिंदगी से शहादत को मौत को एहमियत दी और अपने कॉल के मताबिक करके बताया सव साल गीदर की जिंदिकी जीने से बहते रहे की एक दिन शेर की जिंदी की जी सवान सवान थाइमन इंटरनाशनल टूर्स अट्रावल Istarj नेगर नकलों हॉबली अबला आया है उम्रा और जियारत पाकेज ये डिलिक्स पाकेज रहेगा 14 दिनों के लिए मक्का में 500 मिटर दूरी पर होगा होटल और मदिने में सिर्फ 500 मिटर दूरी पर होगा होटल साथ दिन मक्का और साथ दिन मदिने में होगा क्याम हुबली से हुबली तक की सर्विस मक्का और मदिना की जियारते होगी एसी बस में सौट इंडिन खानों के साथ लाउंडरी की सहुलत ए टिकेट और हमरा विजा इंशुरेंस के साथ इसके अलाव और बहुत कुछ खाइश मनाजरात राविदा करें सहिज जुबेर से 9148356856 अलताज पार्टी हॉल के शापूर सरकल हुबली शादी भी आफ, बर्थडेज, स्कूल, कॉलेज, गेट टुगेदर, बिजनस समिनार्स, कॉनफरेंस और बिजनस मिटिंग्स के अलावा और बहुत कुछ कर सकते हैं इस पार्टी हॉल में आज ही आईए अलताज पार्टी हॉल मज़िद तफसिलाथ के लिए राबिदा करें इजाद हमत बेपारी से डबल नेनेज 6143175